नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। PM modi ने युवाओं को दी बड़ी सौगात, इक्यावन हजार युवाओं को मिली सरकारी नौकरी। रोजगार मेले के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बांटे ज्वाइनिंग लेटर। Nitish Kumar की पार्टी में पड़ी फूट, lalan singh और ashok choudhary के बीच हुई नोकझोंक, तो वहीं pashupati paras ने दिया बड़ा बयान, कहा नीतीश का एनडीए में स्वागत है। Northern Regional Council की बैठक में शामिल हुए amit shah. बैठक में भगवंत मान, मनोहर लाल खट्टर और Governor बनवारी लाल पुरोहित हुए शामिल। कई बड़े मुद्दों पर हुई चर्चा। नक्सलियों के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रही congress सरकार, bjp ने बघेल सरकार पर दागे सवालों के बाद bjp ने chattisgarh सरकार के खिलाफ पेश की चार सौ पन्नों की चार्जशीट। Canada के प्रधानमंत्री justin trudeau चारों तरफ से घिरे। Canada में खालिस्तानियों का विरोध प्रदर्शन रहा बिल्कुल फ्लॉप। पैसे बांटे, मिन्नतें की, फिर भी नहीं जुटे पचास लोग। डर के साए में खालिस्तान। आज खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात pm modi के मिशन रोजगार की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर देश के हजारों युवाओं को सरकारी नौकरी की सौगात दी है। pm modi ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नब्बे रोजगार मेले से जुड़े और उन्होंने इक्यावन हजार युवाओं को सरकारी नौकरी का नियुक्ति पत्र सौंपा। इस दौरान पीएम ने तकनीक पर बात करते हुए कहा कि पिछले नौ साल में इनोवेटिव तरीके से बड़े बदलाव हुए हैं, साथ ही इसका इस्तेमाल बढ़ने से भ्रष्टाचार घटा है और सुविधाएं बढ़ी है। विपक्ष बार-बार रोजगार को लेकर सवाल खड़े करते रहा है। इतनी ज्यादा नियुक्ति पत्र लगातार बांटी जा रही है, अब विपक्ष चुप क्यों है?
देखिए, ये सच्चाई है और हकीकत है कि देश में बेरोजगारी है, युवाओं को रोजगार चाहिए और 2024 में चुनाव भी है, तो रोजगार कई तरीके से मिलते हैं। एक, जब इकॉनमी जो है वो आगे बढ़ती है, प्राइवेट सेक्टर ग्रो करता है, बाजार बड़ा होता है, प्रोडक्शन हिंदुस्तान में शुरू होते हैं, कंस्ट्रक्शन का काम आगे बढ़ता है, तो लोगों के हाथ रोजगार। लेकिन ये ध्यान रखने वाली बात है कि विपक्ष ने बेरोजगारी को एक बड़ा मुद्दा, महंगाई और बेरोजगारी, तो मुझे लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी ये हर महीने वो इस तरह के ज्वाइनिंग लेटर्स बांटने का कार्यक्रम करते हैं, कभी सत्तर हज़ार, कभी एक लाख, कभी इक्यावन हज़ार, इस तरीके से टारगेट इन्होंने बनाया है। तो ये दो फायदे करता है, एक तो युवाओं के हाथ में रोजगार आता है और दूसरा ये जो चुनाव की दृष्टि से जो विपक्ष का जो अटैक है उसको वो थोड़ा सा एक डिफेंस में लेकर के जाता है। तो मुझे लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी इस तरह के कार्यक्रम ये लगातार चुनाव की घोषणा तक वो करते रहेंगे। हर महीने इस तरह की खबर आती है और कई सारे लोगों को नौकरियां मिलती है। ये एक अच्छी पहल है।
जी, अगली खबर में बात bihar की राजनीति की, जहां हलचल काफी तेज है। महागठबंधन में दरार है, JDU में भी दो फाड़ है। बीते दिनों पार्टी की अहम बैठक में नीतीश के दो दिग्गज नेता आपस में ही भिड़ गए। JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh और मंत्री Ashok Chaudhary के बीच में खूब नोकझोंक हुई। खास बात यह रही कि ये सब मुख्यमंत्री nitish kumar के आंखों के सामने होता रहा और nitish kumar चुपचाप तमाशा देखते रहे। इसी बीच nitish kumar के एनडीए में शामिल होने की खबरों के बीच केंद्रीय मंत्री और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के चीफ pashupati paras ने बड़ा बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि नीतीश आएंगे तो उनका स्वागत है, समय बलवान होता है, इसलिए जो भी होगा अच्छा ही होगा। bihar में चल क्या रहा है?
देखिए, bihar में nitish kumar की जो पार्टी है वो दो फाड़ में बट गई है। ज्यादातर लोगों को यह लगता है कि nitish kumar ने लालू प्रसाद यादव के साथ हाथ मिलाकर के जो सरकार बनाई, जो गठबंधन बना, उससे JDU को बहुत नुकसान हो रहा है। जिस हिसाब से जब से ये सरकार आई है, लॉ एंड ऑर्डर से लेकर के सारी चीजें, लोग त्रस्त हैं और इस वजह से nitish kumar की पॉपुलैरिटी इस वक्त बिल्कुल रस-, रसातल में चली गई है। लोग पॉपुलर होना तो छोड़ दीजिए, लोग अब घृणा करने लग गए हैं आम लोग nitish kumar से। They want this man to be out of power. अब जिन लोगों ने किया और जो nitish kumar को इस मुसीबत से बाहर निकालना चाहते हैं, ये दो अलग-अलग गुट हो गए। Lalan Singh वो अपनी इच्छाओं को पूरा वो नहीं कर सके एनडीए में, उनको बनना था रेल मंत्री, नहीं बन सके, तो उन्होंने गठबंधन ही तोड़वा दिया। वो बहुत ही की प्लेयर थे उसमें, वो राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। तो अब Ashok Chaudhary जो एक बड़े दलित लीडर हैं, मंत्री भी हैं और nitish kumar के काफी करीबी भी, उनसे आपस में झगड़ा हो गया बस इस बात को लेकर कि भाई आप शेखपुरा और बरबीघा और जमुई क्यों जाते हैं, इन्होंने पलट के जवाब दे दिया, बहसा बहसी हो गई कि आप कौन होते हैं मुझे रोकने वाले, मैं कहीं भी जाऊं। तो ये इस तरह का जो की जो खबरें आ रही है JDU के अंदर से, एक बात तो साफ है कि JDU इस गठबंधन को लेकर के, ये आईएनडीआईए को लेकर के और लोकसभा चुनाव की रणनीति के हिसाब से दो फाड़ में बढ़ चुकी है। और इसीलिए ये जो खबर आ रही है कि एनडीए में शामिल हो सकते हैं, प्रधानमंत्री मोदी के शरण में फिर से nitish kumar जा सकते हैं, ये कोई अफवाह नहीं है। ये दरअसल JDU के अंदर जो लगातार मीटिंग्स हो रही है उसमें ज्यादातर लीडर JDU के nitish kumar को यही सजेशन दे रहे हैं।
जी, नजर डालते हैं अगली खबर पर। पंजाब के Amritsar में amit shah की अध्यक्षता में उत्तरी क्षेत्रीय परिषद की इकतीसवीं बैठक हुई। बैठक के दौरान मंच पर गृहमंत्री amit shah के एक तरफ Punjab CM भगवंत मान बैठे नजर आए तो दूसरी तरफ Governor बनवारी पुरोहित नजर आए। मंच पर इनके साथ ही हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर भी बैठे दिखे। बैठक में मुख्यमंत्री भगवंत मान ने बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में आई समस्याओं के मुद्दे को उठाया, साथ ही कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर बैठक में चर्चा भी की गई। क्या कुछ हुआ बैठक में?
देखिए, ये जो जोनल बैठक जो होते हैं ये अलग-अलग राज्यों के बीच सामंजस्य बैठाने के लिए, कोऑर्डिनेशन के लिए, साथ ही साथ जो उस जोन के जो बड़े-बड़े मुद्दे होते हैं, न सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर से जुड़े हुई चीज़ें, बल्कि ऐसी ऐसी चीज़ें जिस पे एक जॉइंट एफर्ट की ज़रूरत होती है, एक पूरा विकास हो सके, और जो कंट्रोवर्शियल मुद्दे होते हैं उनको, उनका सोल्यूशन निकालने के लिए इस तरह के जोनल जो मीटिंग्स होती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। अब होम मिनिस्टर इसके चेयरमैन होते तो amit shah वहाँ गए तो कई सारी चीज़ें हुई, कई सारी बातें हो रही, जैसे यमुना के पानी को लेकर के बातचीत हो रही है वहाँ पे, और भी कई सारे, चंडीगढ़ का एक मसला, मसला जो है वो एक विवाद है कि पंजाब का है या हरियाणा का है। वहाँ पे हरियाणा के लिए एक अलग असेंबली और अलग सेक्रेटेरिएट बनाने की बात चल रही है, तो वो सारे कंटेंशियस इश्यूज जो हैं उसके ऊपर वहाँ पे बातचीत हो रही है। तो ये जो मीटिंग है राजनीति की दृष्टि से अकाली दल ने पंजाब में मान सरकार के ऊपर धावा बोला, congress पार्टी धावा बोल रही है, तमाम तरह की चीज़ें हो रही है। लेकिन अच्छी बात क्या है, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसके जरिए रीजन के आधार पे, जैसे ये नॉर्थ जोन का जो की जो मीटिंग है तो उसमें कई सारी चीज़ों का सोल्यूशन निकलने की एक बढ़िया प्लेटफॉर्म, एक अच्छा इंस्टीट्यूशन जो हिंदुस्तान में फंक्शन करता है।
जी, चलिए अब बात करते हैं chattisgarh सरकार पर bjp के बड़े आरोप की। बघेल सरकार पर जमकर निशाना साधते हुए आज bjp की तरफ से Sambit Patra ने बघेल सरकार पर 600 करोड़ रुपए का घोटाला करने का आरोप लगाया।
उन्होंने कहा कि chattisgarh में congress नक्सलियों के साथ मिलकर काम कर रही है। chattisgarh सरकार पर तीखा हमला बोलते हुए कटघरे में congress नाम से bjp ने 400 पन्नों की चार्जशीट जारी की है। Sambit Patra ने कहा, chattisgarh के पिछले विधानसभा चुनाव के दौरान राहुल गांधी ने घोषणा पत्र में 316 वादा किए, जिनको राहुल गांधी और chattisgarh की congress सरकार अब तक पूरा नहीं कर पाई है। क्या कुछ आरोप लगाए जा रहे हैं bjp के?
देखिए, चुनाव का वक्त है, आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला वो जारी रहेगा। तो ये आज पूरा चार्जशीट तैयार किया गया भारतीय जनता पार्टी के द्वारा। कई सारे घोटाले, कई सारी चीजें ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में हैं जिसके बारे में चर्चा की गई। लेकिन नई बात और एक कड़ा प्रहार, कल प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि congress पार्टी को नक्सली चला रहे हैं, और आज chattisgarh में फिर वही बात कि congress पार्टी के दौरान नक्सलियों को फिर से समर्थन मिलना शुरू हो गया है। इसमें कोई डाउट नहीं है कि राहुल गांधी के नेतृत्व में congress पार्टी नक्सलियों के साथ लग-, नक्सलियों के साथ कोऑर्डिनेट करके, कोऑपरेट करके, उनके नेताओं को congress में रचा बसा करके congress पार्टी आगे बढ़ रही है। ये एक चिंताजनक स्थिति है। नक्सलियों को लेकर के जो आरोप लगते हैं, congress पार्टी इसके ऊपर कोई जवाब नहीं देती। ये मत भूलिए, जब मनमोहन सिंह एक कठपुतली प्रधानमंत्री बने हुए थे, उन्होंने भी पार्लियामेंट में यही कहा था कि हिंदुस्तान में अगर सबसे बड़ा कोई खतरा है तो वो नक्सलाइट्स हैं, ये नक्सली हैं। राहुल गांधी उनकी ही गोद में बैठ गए। नक्सलियों का रिश्ता चीन से, नक्सलियों का रिश्ता आईएसआई से, नक्सलियों का रिश्ता तमाम उग्रवादी और अलगाववादी ताकतें जो हिंदुस्तान में ऑपरेट करती हैं उनके साथ। लेकिन इसका दूसरा पहलू भी है। भारतीय जनता पार्टी इस तरह के आरोप तो लगाती जरूर है, लेकिन इसका असर चुनाव में कितना होगा ये एक अलग कहानी है। ये मत भूलिए, congress पार्टी के पूरे जनरेशन ऑफ लीडर को 8-10 लीडर शायद नक्सलियों ने बॉम्ब ब्लास्ट करके उड़ा दिया था, बड़े-बड़े लीडर उसमें मारे गए थे। लेकिन फिर भी ये राहुल गांधी हैं जो नक्सलियों के साथ दोस्ती करने के लिए तत्पर रहते हैं।
जी, आखिरी खबर में बात Canada के प्रधानमंत्री justin trudeau की बढ़ती मुसीबतों की। चारों तरफ से justin trudeau घिर चुके हैं। भारत के एक्शन से खौफ का माहौल है और डर के साए में खालिस्तानी है। खालिस्तानियों की ताकत अब Canada में लगातार सिकुड़ती जा रही है। Vancouver में भारतीय काउंसिल के बाहर खालिस्तानियों का विरोध प्रदर्शन बुरी तरह से फ्लॉप रहा। लोगों को भारी रकम का लालच देने के बावजूद विरोध प्रदर्शन के लिए खालिस्तानी 50 से ज्यादा लोगों को इकट्ठा करने में कामयाब नहीं हो पाए हैं। क्या खालिस्तानियों को अब डर लगने लगा है?
बिल्कुल डर लग रहा है, अदरवाइज वहां तो 500-600 लोग बड़ी उद्दंडता करते हुए नजर आते थे। जब से ये खबर मिली है कि यहाँ खालिस्तानियों के संपत्ति को, उनके ज़मीन को, उनके घरों को सील किया जा रहा है, ओसीआई वापस लिया जा रहा है, हिंदुस्तान आने में दिक्कतें हो सकती हैं अगर आप इस तरह के प्रोटेस्ट में नज़र आओगे, तो इसलिए लोग जो है वो पीछे हट रहे हैं। लेकिन ट्रूडो का क्या किया जाए? ट्रूडो ने एक और गूफअप किया है, पूरी दुनिया में थू-थू हो रही है। ऐसे नहीं कहा जाता कि ये Canada का पप्पू है। पप्पू किस तरीके से पार्लियामेंट में इसने हिटलर और ज्यूज को मारने वाले एक आर्मी ऑफिसर की तारीफ में बाकायदा स्टैंडिंग ओवेशन करवा दिया। Canada जो अपने आप को लिबरल डेमोक्रेटिक बता रहा है, नाजी आर्मी ऑफिसर के सम्मान में स्टैंडिंग ओवेशन दे रहा है। Canada का पतन कहां चला गया है? तो पूरी दुनिया में थू-थू हो रही है, इजराइल भी बड़ा भड़का हुआ है। तो आप जब इंटरनेशनल रिलेशंस के बीच डिप्लोमेसी में आप मूर्खता करेंगे तो इसी तरह की गलतियां होती है। हिंदुस्तान ने Canada को सबक सिखाने का फैसला लिया हुआ है। ये खालिस्तान के नाम पे इन खालिस्तानियों, ये चाइनीज दलाल, ये पाकिस्तानी दलाल जितने हैं, इनके ऊपर कड़ी कार्रवाई होगी हिंदुस्तान के अंदर और हिंदुस्तान के बाहर। ये भारत ने फैसला ले लिया है।
जी धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।